दोस्तों, हिंदू धर्म में अक्षय तृतीया को एक शुभ मुहूर्त और महत्वपूर्ण तिथि माना जाता है। अक्षय तृतीया के त्योहार को आखा तीज कहा जाता है। हर साल वैशाख माह के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि पर यह पर्व मनाया जाता है। इस तिथि पर सभी तरह के मांगलिक और शुभ कार्य किए जा सकते हैं। अक्षय तृतीया के दिन खरीदारी करना बेहद शुभ होता है। इस बार ये त्योहार 3 मई को है। हम बात कर रहे हैं अक्षय तृतीया की, इससे जुड़ी हुई पूजा विधि और इस दिन क्या-क्या आपको करना चाहिए। तो दोस्तों, अक्षय तृतीया के दिन व्रत रखें, सूर्योदय से पहले स्नान कर ले, फिर पीले कपड़े पहन ले। घर के मंदिर में भगवान विष्णु जी की प्रतिमा को गंगा जल से शुद्ध करें, भगवान को पीले फूल और तुलसी अर्पित करें। अब दीप और अगरबत्ती जलाकर आसन पर बैठे विष्णु चालीसा या विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। आखिर में श्री हरि जी की आरती भी करनी चाहिए। अगर इसके महत्व की बात करें तो इसके महत्व क्या है? अक्षय तृतीया का सर्वसिद्धि मुहूर्त के रूप में महत्व माना गया है। इस दिन बिना पंचांग देखे शुभ कार्य किया जा सकता है। इस दिन विवाह, गृह प्रवेश, वस्त्र आभूषण, मकान, वाहन आदि की खरीदारी कार्य किए जा सकते हैं। दोस्तों, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस दिन पितरों को किया गया तर्पण और पिंडदान फलदायक होता है। यह पवित्र नदियों में स्नान करने से समस्त दुखों से छुटकारा मिल जाता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ अक्षय तृतीया के महत्व को आप समझ गए होंगे। बिल्कुल इस दिन पूजा करें और अच्छे से भगवान विष्णु जी की आराधना करें, आपको अवश्य ही शुभ फल प्राप्त होंगे। तो मिलते हैं दोस्तों एक दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।